नमस्कार दोस्तों आप सभी का हमारे और आपके इस प्यारे से लनिम पुर्लाव सुपर क्लासेज यूटूब चैनल पस्वागत है काफी दिन से वीडियो के माध्यम से आपसे हम सीधी संबंद नहीं बना पा रहे थे आज हम लोग वीडियो के माध्यम से एक दूसरे से समझ सबसे पहले हमें इस समझत होगा कि प्रकास क्या होता है जिसे हम अंग्रेजी में क्या कहते हैं लाइट प्रकास सबसे पहले हमें यह समझता होगा कि प्रकास क्या होता है जिसे हम अंगरेजी में क्या कहते हैं लाइट कहते हैं ठीक है अच्छे अब जानते ही होंगे जो प्रकास होता है एक प्रकार की उर्जा होती है पहली जनकारी प्रकास क्या होती है एक प्रकार की उर्जा होत की समक्ता नहीं होती है वो जैसे दैखे प्रिथवी से सूरे की सूरे की बीच kicking जो दूरी होती है वह सोरा करों किलो मीटर है इसका अर्थ है कि वे सी कुछ दूरी तको आप बंडल है इसके बाहर जो अंतरिक्षम निर्वात है इसका मतलब यह है कि प्रकास को चलने के लिए किसी माध्यम किया हो सकता नहीं होती है उस उर्जा को हम लोग कहते हैं बीकिरण उर्जा को हम लोग कहते हैं बीकिरण उर्जा तो प्रकास हमारी कौन सी उर्जा है कोई पूछे तो बताएं अच्छे दूसरी चानकारी कि यह प्रकास हमारे सरीर के सबसे ज्यादा किस भाग को प्रभावित करता तो इसका अंसर है कि प्रकास की वजह से सभी वस्तूओं को देखा जा सकता है और बिना प्रकास के किसी वस्तूओं को देखा नहीं जा सकता है लेकिन हाँ सावधान प्रकास की वजह से हम वस्तूओं को देख पाते हैं लेकिन प्रकास को नहीं देख पाते हैं इसका अर्थ ही यह हुआ कि यह देखना हमारे आंख में के हमारे सरीर की आंख में आंख से रिलेटेड है इसका अर्थ है कि प्रकास जो है हमारे सरीर में आख को संबेदित करता है और वस्तूओं को क्या करता है अभास करता है मतलब आप कह सकते हैं कि हमारी नेत्र द्रिस्टी को जागरित करके वस्तूओं का क्या करता है अभास करता है तो हम यहाँ पले सकते हैं प्रकास एक भीक्रण उर्जा है जो क्या करता है हमारा नेत्र इसके ब बस्तूओं का क्या कराता है आभास ठीक है अगर ये दो क्वालिटी जिसके अंतरगर्द आगई भाई आज के बाद उससे हम क्या कहेंगे प्रकास कहेंगे ठीक है एक प्रकास क्या होता प्रकास एक प्रकार की बीकिरण उर्जा है जो हमारी नित्रद्रिष्टी को जागरित क बस्तूओं का क्या करती है अभास करती अब दोनों को मिला कर प्रकास के हम लोग परिभासा बना दें बोले ठीक है आम सुने वहाँ बेकिरण उर्जा जो नित्रद्रिष्टि को जागरित करके बस्तूओं का अभास करती है उसे हम प्रकास कहते हैं बाकी वैसे प्रकास के और क्या करता है आभास करता है अब आप मुझे लगता है प्रकास के बारे में सब कुछ समझ गए होंगे प्रकास की परिभासा बना ले देंगे आजिए आप कुछ मिलकर प्रकास के बारे में हो समझते हैं अब समझते हैं कि प्रकास के गुड क्या होते हैं प्रकास के गुड प् प्रापर्टी आफ इसके बाद लाइट प्रापर्टी आफ लाइट तो प्रापर्टी आप समझता है कि प्रकास के गुड कितनी है प्रकास का क्या क्या गुड होता है इसको हम लोग एक एक करके अनलसेस करेंगे जो बोड एक्जाम में पूछा भी जाता है कि प्रकास क्या हो तो पहले हम लोग समझते हैं प्रकास के गुड़ क्या होता है ठीक है प्रकास के गुड़ में सबसे पहली जानकारे यह है कि प्रकास बच्चो सीधी रेखा में चलता है कैसे चलता है सीधी रेखा में यहां पर लिग देता हूं प्रकास जो होता है सदयो सरल रेखा या सीधी रेखा सीधी या इसे आप कह सकते हैं सारला रेखा में घमन करता है या चलता है मतलब यह है कि सूर भगवान से जो प्रकास एक रड़े पृतवी तक आती है एक सरल रेखा अर्फा सीधी रेखा में जैसे यह हमारा मालईजी सूर है और इसके बाद देखे यह हम कहीं यहाँ प्रित्वी पर आएगी तो ऐसे आएगी, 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 जो की एक सदर सरल रेखा बना रही है, ठीक है, तो प्रित्वी पर ऐसे ऐसे लहरा के नहीं आती है, कैसे आती है भाई, हमेशा एक सरल रेखा में आती है तो पहली जनकारी यह हो गई कि प्रकास जो होता है सरल कैसे चलता है सरल रेखा में चलता है सीधी रेखा में चलता है दूसरी जनकारी है कि प्रकास को चलने के लिए माध्यम की आवसकता नहीं होती है दूसरी quality ये है कि प्रकास को चलने के लिए माध्यम क्या हो सकता नहीं होती जैसा कि अभी अभी हमने बताया कि प्रकास किसी माध्यम में चल सकता है जैसे निरवात में भी गमन कर सकता है और हवा में भी चल सकता है इसके बाद सुनिए इसके बाद आप जल में प्रकास को डा जाता है इसका अर्थ है कि प्रकास को चलने के लिए माध्यम क्या हो सकता नहीं होती है लेकिन सावधान प्रकास को जो प्रकास जो है माध्यम में प्रकास को चलने के लिए माध्यम क्या हो सकता नहीं होती है ठीक है प्रकास निरवात में भी चल सकता है किसमें भी चल सकता है निर्वात में ठीक है इसका मतलब यह है कि निर्वात को अंग्रेजी में वाक्यूम बोला जाता है तो प्रकास जो है निर्वात में भी गमन कर सकता है लेकिन निर्वात में जब चलेगा और जब निर्वात में चलेगा तो निर्वात में प्रकास की चाल को सी से लिखा जाता अंग्रे जी के इसमाल सी से लिखा जाता है और सी बगुड़े डसी पावर आठ मीटरों से सकेंड होटा है मतलब यह है कि प्रकाश को चलने के रिए माध्यम की अक्षेकर नहीं है प्रकास निरवात में भी चल सकता है, लेकिंद से लिखा जाएगा और c बराबर होगा तिन गुड़े 10 घात 8 मीटर प्रति सेक्ड, अर्था निरवात में प्रकास की जो चाल है, तीन गुड़े 10 घात 8 मीटर प्रति सेकेंड चलेगे, एक सेकेंड में तीन गुड़े दस की घात आठ मीटर की दूरी तय करेगी यह आप इसे लिख सकते हैं तीन गुड़े दस की घात पांच यह लिख सकते हैं इसको किलो मीटर अब बटे लिख सकते हैं सेकेंड इसका अर्थ है है कि एक सेकेंड में तीन गुड़े दस की घात पांच किलो मीटर की दूरी तैय कर लेती है कौन हमारी प्रकास एक सिकंड में ठीक है अच्छे जो निरवात का डिफ्रेक्टिव इंडेक्स होता है आप वरतनांक होता हो वही हवा कभी लगभग लगभग बराबर होता है थोड़ा सा हवा का ज्यादा होता है लेकिन लगभग बराबर माना जाता है तो निरवात में या हवा में प्रकास की चाल कितनी होती है तीन गुड़े दस की हाथ, आठ मीटर प्रति सेकेंड होती है, ठेक है, यह हो गया, इसके बाद जो प्रकास है, प्रकास जो होता है, कि एक सरलेखाम चला, इसका मतलब किरण के रूप में चला, आपने देखा, प्रकास जो होता है, छोटे छोटे बंडलों के रूप में चलता है छोटे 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 बंडलों या इससे हम लोग पैकेटों का पैकेट कहते हैं पैकेटों के रूप में भी गमन करता है प्रकास जो होता है किसी प्रकास रोथ से छोटे छोटे कणों के रूप में निकलका उत्सार जीत होता है और माध्यम में आगे प्रकास की चाल से बढ़ता है ऐसा मतलब में आगे और भी मतलब चेप्टरों में इसको बिस्तित रूप से एनलसेस करने वाल है सबसे पहले हमने क्या सिखा प्रकास होता छोटे छोटे बंडलों या पैकेटों के रूप में चलता और इस बंडलों को हम लोग क्या कहते हैं फोटान कहते हैं इन बंडलों को हम लोग क्या कहते हैं भाई फोटान कहते हैं और एक फोटान की जो उडर्जा होती है वह याज निव के बराबर होती है, जहाँ याज एक पलांक नियतांग होता है, निव क्या होती है? प्रकास कण की आबरिती होती है, याज का मतलब 6.6 गुड़े 10 की खात माइनस 34 जूल होता है इसका माला और ये निव जो होती है, उस होती है वह कितनी होती है यह अच्छा न्यू होती यह सारी चीजे यह जनकारी में आपको प्रोवाइड करना चाहता था ठीक है अच्छे यह हो गया प्रकास छोटे-छोटे बंडलों के रूप में चलता है और इन बंडलों को या पोपाइकेड भी कहते हैं और इसे हम लोग फोटान कहते हैं और एक फोटान की उजाई अच्छी न्यू के बराबर होती है इसके बाद सुनिए प्रकास जो होता है तरंगों के रूप में चलता है प्रकास किसके रूप में चलता है तरंगों के रूप में भी चलता है या गमन करता है ठीक है प्रकास जो होता है प्रकास की होती है, तरंग प्रकास की होती है, तो प्रकास कुछ घटनाओं में तरंग की तरह बिवार करता है, कुछ घटनाओं में आपका किरर की तरह बिवार करता है, तो कब ऐसी से इस्टिशन आती है, उस पर डिस्कस करेंगे, अभी बस आप मांद चलिए, प्रकास तरं या दलना मतलब का भी गुड़ पाया जयाता है utiliser सूर' की अंदर सुथ प्रकास करेंए लेकिन वह बट जाती है कितनी रंगों में सात रंगों में बढ जाती है ठीक है इस घटना को वड़ बिक्षेपड कहते हैं तो वड़ का बिक्षेपड कहते हैं तो वड़ का बिक्षेपड कहते हैं तो प्रकास के अंदर यह भी गुड़ होता है इसके बाद प्रकास के अंदर परावर्तन का गुड़ होता है इसके बाद प्रकास के अंदर अपवर्तन का गुड़ होता है इसके बाद प्रकास के अंदर यहां दिखाई दे रहा होगा प्रकास के अंदर बेती करण का गुड़ पाया जाता है इसके बाद प्रकास के अंदर बीवर्तन का गुड़ पाया जाता है प्रकास के अंदर इसके बाद आपका ध्रूवड का गुड़ पाया जता है प्रकास के अंदर ध्रूवड का गुड़ पाया जता है इसके बाद प्रकास के बाद बैदूत प्रभाव होता है प्रकास बैदूत इसके बाद प्रभाव ठीक है तो प्रकास के अंदर ये तमाम गुड़ों में जैसे एक, दो, तीन, चार, पान, छे, साथ, आठ, नव, दस, ग्यारा ये टोटल ग्यारा बारा गुड़ आपको हमेशा याद रहेंगे इसके माध्यम से हम लोग क्या करेंगे आगे बहुत सारे चीजों को एनलेसिस कर जैसे देखे ये आपका बेतिकरण है ये भीवरतन है ये ध्रुणड है ये प्रकास बैदुत प्रभावा ये आपका परावरतन है तो कक्छा दस में ये प्रावरतन न और यह जो आप वर्तन मिला था इसी से आपका काम चल गया था लेकिन आप इंटरमेडिये 10 प्लस 2 नंबर मिल जाते हैं ठीक है अब मैं इसको मिटा देता हूं आप इसक्रीन साट लिए होंगे या पीछे वीडियो को थोड़ा सा बैक करके इसक्रीन साट लिए लिजेगा फिर हम आपको कुछ नई नई बात आज आपको बताते हैं अब थोड़ा सा हम जब स्टार्ट अप कर रहे हैं तो थोड़ा सा क्या करते हैं समझ लेते हैं कि प्रकास क्या होता है इसके बाद हम लोग एक योजना बना लेंगे तब योजना के इसके बाद तरंगू की रुप में भी चलता है इसका मतलब यह हुआ कि प्रकास जो होता है तरंग की तरह भी ओहर करता है कि इसका मतलब यह हुआ कि आज हमको प्रकास के गुड को बहुत गहराई से अध्यन करना है और जब गहराई से अध्यन करना है तो सब से पहले हमको यह भाई समझना होगा कि सबसे पहले जो second paper की unit आपके सामने लगेगी उसका नाम होगा प्रकास की यहां दिखाई दे रहा होगा यहां मैं लिखता हूँ प्रकास की यह देखें प्रकास की और यह प्रकास की को अंग्रेजी में बच्चों कहा जाता है optics क्या कहा जाता है उपर हो गया है मैं थोड़ा सा इसको नीचे कर देता हूँ भाई प्रकास की प्रकास की दिख रहा होगा प्रकास की इसको अंग्रेजी में क्या कहते हैं हम लोग optics कहते हैं optics यह देखिए हमारा क्या है प्रकास की अब देखें प्रकास की को सबसे पहले unit second paper की पहले unit क्या है आपकी प्रकास्की, अब प्रकास्की का मतलब है कि प्रकास के बारे में आपको अध्यन करना है, तो प्रकास्की के बारे में प्रकास्की को अंगरेजी में पहला जो भाग है उसको कहा जाता है किरण प्रकास की उसको भाई क्या कहा जाता है किरण इसके बाद प्रकास की जिसे हम लोग अंग्रेजी में रे आप्टिक्स कहते हैं रे इसके बाद आप्टिक्स कहते हैं तो पहला भाग हमारा क्या है रे आप्टिक्स किरण प्रकास की अब इसमें समझते हैं एक एक करके इस यूनिट में प्रकास की को सबसे पहले दो भागों में क्या किया गया है, डिवाइड किया गया है, पहला आपका किरण प्रकास की जिसे अंग्रेजी में रे अप्टिक्स कहते हैं, इस रे अप्टिक्स के अंतरगत कई सारे चेप्टर ह नाम है प्रकास का प्रकास का परावर्तन पहले चेप्टर का नाम है प्रकास का परावर्तन इसको अंग्रेजी में कहते हैं reflection of light, क्या कहते हैं भई, reflection of light, अब मैं अंग्रेजी निलिखूंगा तो सारी चीज़ों को लिख नहीं कहाँगा, इसलिए मैं बोल दे रहा हूँ, आप समले लिजेगा, ये क्या है reflection of light, ठीक है, इसके बाद नंबर दूसरा जो चेप्टर आपका आएगा, प्रकास का अपवर् ये प्रकास का आपका हो गया अपवर्तन, इसको अंग्रेजी में कहते है, reflection of light, क्या कहते हैं मिर भाई, reflection of light, इसके बाद अपवर्तन की जो घटना है, जैसे प्रावर्तन की घटना बहुत छोटे में आप समझ जाएंगे, लेकिन अपवर्तन की घटना को थोड़ा analysis करने के deep में जाने के लिए आपको पहले क्या करना होगा, इसके बाद गोलिय प्रिस्टों से अपवर्तन, मतलब reflection through spherical surface, इसका मतलब है गोली प्रिस्टों से प्रकास का अपवर्तन कैसे होता है, इसके बारे में इस चेप्टर में जनकारी मिलेगे, इसके बाद अगला जो हमारा चेप्टर लगेगा, lens से अपवर्तन, किस से भाई मेरे, lens से अपवर्तन, यानि reflection through lens, यानि lens से अपवर्तन कैसे होता है, बहुत सारी जनकारी को analysis करेंगे, हम लोग इस topic में, ठीक है, इसके बाद हमारा lens से अपवर्तन होने के बाद, तुरंत ह हमारा आता है, प्रिजम द्वारा अपवर्तन, प्रिजम द्वारा इसके बाद आता है, अपवर्तन, मतलब प्रिजम से कैसे अपवर्तन होता है, जिससे अंग्रेजीम कहते है, reflection through फ्रिजम, और इसमें वड़ भी छेपर, मतलब dispersion of white light, इसके बाद आपका scattering, प्रकास्ट का प्रक्रिड़ा इन वगयरा वगयरा सब इसमें मिल जाएगा, तो प्रिजम द्वारा अपवर्तन भाई आप समझेंगे, अब इसके बाद यहां पर हम देखते हैं, प्रिजम द्वारा अपवर्तन होने के बाद, एक चेप्टर लगेगा, मानौनेत्र, जिससे अंग्रेजी में हम लोग क्या कहते हैं, मतलब हमारे आख में एक लेंस लगा होता है, अब जब लेंस लगा है, तो फिजिकली हमारे अंदर क्या-क्या चीजें होती है, इसके बारे बात करेंगे, और आप तो बायोगी की स्टुडेंट होगे, तो बायोजी में ठीक-ठीक पढ़ी रही के बाद आपका आता है प्रकासिक यंत्र कीया आता है मेरी भाई प्रकासिक यंत्र जिसे अंगरेजी में कहते हैं ihr optical instrument क्या कहते हैं मैरे optical instrument इसका मतलब इसमें हम लोग पढ़ेगे सुक्षमदर्सी दूर्दर्सी और उन से आवर्धन छंता बगएरा बगएरा के बारे में बनाओ टो नोट के बारे में हम लोग पढ़ेंगे तो यह प्रकासिक यंत्र, इस प्रकासिक यंत्र के बाद हमारा किरण प्रकास की खतम होता है, इसका अर्थ कितना हो गया, यह एक चेप्टर हो गया, दोसरा चेप्टर हो ग लाके आपको पढ़ना है किरण प्रकास की, इसका अर्थबच्चों ये है कि किरण प्रकास की जो होती है, प्रकास जो होता है कुछ घटनाओं में किरण की तरह बेवार करता है, तो जब प्रकास की तरह बेवार करेगा, तो प्रकास की अंदर साथ चेप्टर की माध्यम से हम लोग प्रकास के गुड को बिधवत अध्यन करेंगे मतलब यह है कि किरण प्रकासकी में साथ चेप्टर पढ़ने हैं अच्छा मतलब प्रकास जो होता किरण की तरह बेवार करेगा तो हमें साथ चेप्टर पढ़ेंगे तो हमको संभवता किरण प्रकासकी के बारे में 12th standard में जनकारे जो होनी चाहिए थे उस label की हो जाएगी ठीक है अब समझते हैं दूसरा हमारा क्या है दूसरा प्रकासकी का भाग जो है हमारा है तरंग इसके बाद प्रकास की हमारा क्या है तरंग इसके बाद प्रकास की जिसे अंगरेजी में हम लोग क्या कहते है वेव आप्टिक्स क्या हम भाई कहते है वेव इसके बाद हमारा हो गया आप्टिक्स ठीक है पहला प्रकास की का भाग हमारा देखिए अभी यूनिट पहले ही चल लिए अभी प्रकास की चली मैंने प्रकास की को बस वीदवत अध्यन करने के लिए हमने इसको क्या किया है दो भागों में डिवाइट किया है ये किरण प्रकास की है ये दूसरा आपका तरंग प्रकास की जिसे हम अंगरेजी में वेव आप्टिक्स कहते हैं ठीक है अब वेव आप्टिक जो होता है, कुछ नई नई घटनाूं की खोज हुई और इसके बाद ये पता चला प्रकास कुछ घटनाूं में तरग की तरग बहर करता है तो उससे परावरतन और अपवरतन की वियाख्या की गई और बाकी चीज़ों को भी उस समझा गया तो सबसे पहला समझाएगा तरंग प्रकास की का पहला चेप्टर लगा प्रकास का तरंग सिध्धांत प्रकास का तरंग इसके बाद सिध्धांत प्रकास का तरंग सिध्धांत जिसे अंगरेजिम कहते है वेव थियूरी आफ लाइट जिसे अंगरेजिम मेरे भाई क्या कहते वेव थियूरी आफ लाइट ठेके प्रकास का कौन सा सिद्धा तरंग सिद्धन इस चेप्टर में आपको बस यह जनकारे मिलेगी कि प्रकास तरंग है इस विशय पर कितने बैज्ञानिकों ने अपने किस तरीके के मत भेदिया कौन से कौन से अपने मिलेगी जिसका नाम होगा प्रकास का कौन सा सिद्धन तरंग सिद्धन इसके बात तुरंट आपकाद चेपटर मिलेगा ब्याथी करण प्रकास का कौन सा करण ब्यातिकरण जिसे अंगरेजी में क्या कहते है interference कहते हैं नतलब जब प्रकास के एक माध्यम में क्या करते हैं एक दिशा में गबन करते हैं एक ही आप रेते की तो कुछ विंदूओं पर उनकी परड़ा में ते बिता आधिकता हुआ कुछ विंदूओं पर ने उनतम होती है तो यह सब क्यों होता है यह घटनाए जागर देखने को मिली तिससी में हम लोग बितिकरण में पढ़ेंगे यह जो होता है आपका दूसरा चेप्टर लग गया इसके बाद तरंग सिधान का तीसरा चेप्टर होगा तरन्ड प्रकास्की का जो तीसरा चेप्टिर होगा उसका नाम होगा वीवरतन जिससे अंगरेजी में diffraction कहते हैं क्या कहते हैं मेरे भाई? diffraction ठीक है? diffraction इसमें आपको क्या समझना होगा diffraction में कि जब हम क्या करते हैं प्रकास के मार्ग में कोई आवरोथ या कोई छिदर रख देते हैं तो उस छिदर के किनारों पर या आवरोथ किनारों पर थोड़ा थोड़ा प्रकास करें बैंड हो जाती हैं यह क्यों होता ऐसा इसके बारे में हम लोग अध्यन करने वाले हैं किसमें इसके बाद मेरे भाई चौथा जो चैप्टर लगता है उसका नाम होता है ध्रुवर्ड उसका क्या नाम होता है ध्रुवर्ड मतलब कहते हैं इसे अंगरेजी में polarization अंगलेजी में कया कहते हैं तो है चारो ब्रकास आप करिए कि चारो ब्रकास को किसी एक दिसा में मोड़ा emba तो चारो और क्या प्रकास एक दिसा में ज्यादा होगी इस घटना को जो करते हैं हम लोग द्रूवण करते हैं पॉलराइड का चस्मा वगएरा इस चेप्टर में खोब एनलसिस कर आएंगे हम इसके बाद प्रकास के ध्रूवण के बाद प्रकास बैदूत प्रभाव उमीद है बस इतना ही चेप्टर यानि कि पहला तरंग प्रकास की कहा है प्रकास का तरंग से दंत वेब थेवरी आफ लाइट दूसरा है ब्यतिकरण बीवर्तन ध्रूवण और प्रकास बैदूत प्रभाव यानि कि तरंग प्रकास्की में पांच चेप्टर किरण प्रकास्की में टोटल मिला के आपके साथ चेप्टर इन जो चेप्टरों को अगर आपको बिधवत धंग से पढ़ते हैं तो 12th standard में 12 की class में आप मुझे लगता है ठीक ठाक अज्यान अरजित कर लेंगे क्योंकि जो 12 का second paper है उसमें सबसे ज्यादा आप होम के अगर कोई निभाता है तो प्रकास्की है प्रकास्की का मतलब उसमें चीजों को जादा पढ़ना है और उसके numbering कम है जैसे second paper का जो total mark होता है वो कितना होता है मेरे भाई 35 होता है अब first paper भी आपका कितना होता है 35 अब पूरे प्रकास्की से आपका board exam में 13 number का प्रस्ण पूछा जाता है मतलब सोचिए 5 ये 7 ये 7 ये 7 पंच 12 अगर 12 chapter को अगर आप ढंग से पढ़ेंगे तो 12 chapter को मिला के आपको total वर total कितने number मिलने वाले हैं board में भाई 13 लेकिन हाँ चीजों को जब हम बेदर तरीके से analysis कर लेंगे तो board में तो 13 number जहूर आएंगे लेकिन आगे हमें इतनी जंकारिया मिल जाएगे आगे पढ़ने की प्रेड़ा बहुत ज़्यादा बढ़ जाए ठीक है तो उमीद करता हूं कि यह सारी चीज़ें आपको समझ में आ गई हो कि बाकी आप पहले क्या करते हैं अब की वार कोविड-90 के मतलब दौर में इसको क्या किया गया है अभी मतलब कोविड-90 इस दौर ऐसा सरकार मानना है कि अभी कोविड-90 का दोर चला है हटा नहीं है इसमें कुछ-कुछ चेप्टर को एन्वा हटा दिया गया है जैसे गोली प्रिष्टों से प्रकास का परावर्तन ये चेप्टर हटा दिया अपका है इसमें प्रकासिक यंत्र में भी कुछ चीजे काटी इसमें बच्रूबर को भी काट दिया गया है बैदुद प्रभाव को भी साहतकर दिया गया है और कुछ इमसे चीजों थोड़ा-थोड़ा कुछ हेडिंग को काटा गया है तो आप हम से जुड़े रहे जो जो चीजे आपको पढ़हना है जो जो बोर्ण वाली मैं आयने व उमीद कराऊंगा कि पूरा आपको समझ में आजा ठीके तो मेरे भाई इतना अगर आपको सारी बाते प्रकास प्रकास के गुण और प्रकास का ये डिवाइडेशन प्रकास की ये सारे चीजे एनलेसिस की होगी अब मतब थोड़ी पी आपको जनकारी यूजफुल लगी होगी तो चैनल को सब्सक्राइब करके आप बेल आइकेन को दबा दीजेगा और वीडियो को लाइक से जरू करिएगा धन्यवाद